रास्तिये शैक्षिक अनसंधानेवं प्रशिक्षान परिशत के केंद्री शैक्षिक प्राउद द्योगी की संस्थान द्वारा निर्मित प्रस्तुत एक के चातरों के लिए कारिक्रम इस कारिक्रम में हम अपने दोस्तों से कुछ पहेलियां पूछेंगे आलेक टेजबाला गोयल का है और इसे प्रस्तुत कर रही है ध्रिती चौधरी दोस्तों आज थम तुम्हारे लिए लाएं है कुछ पहेलिया दोस्तों हर पहेली में उसका जवाब छुपा हुआ है अगर तुम ध्यान से सुनोगे तो जरूर समझ जाओगे अब तुम ध्यान से पहेली सुनना और जोर से जवाब देना लंबे गर्दन लंबे टांग लंबे गर्दन लंबे टांग दो है कुबड दो है कान रेगेतान है मेरा धाम मेरे कुबड पर चड़ जाओ अच्छा एक बार और सुन लो लंबी गर्दन लंबी टांग दो है कुबड दो है कान रेगिस्तान है मेरा धाम बालू में है चलना काम बच्छो मेरा नाम बताओ मेरे कुबड पर चड़ जाओ दोस्तों बताओ ये कौन सा जानवर है हाँ भई ये है उट उट की गर्दन लंबी होती है न टांग पतली और लंबी और कुबड भी तो होता है अच्छा दोस्तों बताओ उट का दूसरा नाम जा है भई उट का दूसरा नाम है रेगिस्तान का जहाज क्योंकि उट ही एक ऐसा जानवर है जो रेट में चल सकता है और अब सुनो तूसरी पहिए लंबी रसी का बनता हूँ और डाल पर मैं डलता हूँ बच्चे जब चड़ जाते हैं लंबी पेंग बढ़ाते हैं बच्चो नाम बताओगे बच्चो नाम बताओगे लंबी पेंग बढ़ाओगे भई कुछ बच्चे इधर उधर देख रहे हैं जान से सुनो नहीं तो जवाब नहीं बताओगे लो फिर से सुनो ये पहिली लंबी रसी का बनता हूँ और डाल पर मैं डलता हूँ बच्चे जब चड़ जाते हैं लंबी पेंग बढ़ाते हैं बच्चो नाम बताओगे लंबी पेंग बढ़ाओगे क्यों दोस्तो समझ गए न ये क्या है ये है जूला भई जूला ही तो डाल पर डलता है और लंबी रसी से बनता है कितना मज़ा आता है जब जूला जूलते हैं और हाँ बर्गत की जटाएं पकड़ कर भी तो जूला जूलते हैं तो भई उट और जूले की पहेलियां तो तुम समझ गए अब एक और पहेली सुनो ये पहेली ऐसी चीज़ के बारे में है जिसको लड़कियां जल्दी समझ जाएंगे ध्यान से सुनना हो सकता है तुम सब भी समझ जाओ क्योंकि हर घर में इसका प्रयोग होता है तो लो सुनो ये पहेली रंग हरा है पर हूँ लाल मेरी पत्ती करे कमाल तिल पर पीसी जाती हूँ सब के हाथ रचाती हूँ बच्चो सोचो नाम बताओ लाल हथेली करते जाओ अच्छा फिर से सुनो और सोच कर जवाब दो रंग हरा है पर हूँ लाल मेरी पत्ती करे कमाल सिल पर पीसी जाती हूँ सब के हाथ रचाती हूँ बच्चो सोचो नाम बताओ लाल हथेली करते जाओ अब बताओ ये क्या है ये है मेहंदी भई मेहंदी के पत्ते हरे होते हैं पर जब हाथों मेरा चाय जाती है तब हतेली लाल हो जाती है शादी त्योहार या कोई भी शुपकाम हो लड़के अपने हाथों में मेहंदी अक्सर लगाती है दोस्तों अब एक ऐसी पहेली पूछती हूँ जिसे तुम सब आसानी से नहीं पैचान सकोगे पर हाँ ध्यान से सुनोगे तो ठीक जवाब दे सकोगे तो शुरू करें हम पानी में रहते हैं पानी ही अपना घर है बादल भैया जब आ जाते जोर जोर से शोर मचाते बच्चो सोचो नाम बताओ उछल कूद कर घर को जाओ बच्चो सोचो नाम बताओ उछल कूद कर घर को जाओ एक बार और सुनो हम पानी में रहते हैं पानी ही अपना घर है बादल भाईया जब आ जाते जोर जोर से शोर मचाते बच्चो सोचो नाम बताओ उचल कूद कर घर को जाओ अच्छा दोस्तों बताओ जब बादल गरशते हैं पानी बरसता है तो जोर जोर से शोर कौन करता है? क्या कहा? मोर? भई मोर शोर नहीं करते मोर तो नाशते हैं करके गाते हैं ये है मेंधर दोस्तों आज तुमने चार पहेलियां सुनी किस-किस के बारे में? उन्ट, जूला, मेहिंदी और मेंधर के बारे में दोस्तों अब हम तुम्हें एक गाना सुनाएंगे हम छोटे छोटे बच्टे हैं हम प्यारे प्यारे बच्टे हैं देश की आँकों कितारे हैं भारत मा के दुलारे हैं बच्टे प्यारे प्यारे हम ये गानत तुम भी गाओगे? तो शुरू करें हम छोटे छोटे बच्टे हैं हम छोटे छोटे बच्टे हैं हम प्यारे प्यारे बच्टे हैं हम प्यारे प्यारे बच्टे हैं देश की आँकों कितारे हैं देश की आँख के तारे हैं भारत मा के दुला रहे हैं भारत मा के दुला रहे हैं बच्चे प्यारे प्यारे हम बच्चे प्यारे प्यारे हम हम प्यारे प्यारे बच्चे है हम प्यारे प्यारे बच्चे है दोस्तों तुमने दीदी के साथ ये गाना गाया अच्छा अब एक बार और गाओ जिससे गाना ठीक से याद हो जाए तो शुरू करें हम प्यारे प्यारे बच्टे हैं देश की आँप कितारे हैं भारत मा के दुलारे हैं बच्चे प्यारे प्यारे हम बच्चे प्यारे प्यारे हम बच्चे तोटे तोटे हम हम तोटे तोटे बच्टे हैं हम प्यारे प्यारे बच्टे हैं हम तोटे तोटे बच्टे हैं हम प्यारे प्यारे बच्टे हैं झाल, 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 झाल.